तो अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। 22 जनवरी को देश भर को जो इंतजार है, तो यो युवा भी भगवान राम के रंग में रंगे हुए नजर आ रहे हैं। युवाओं ने शरीर के अंगों पर Ram Mandir और श्री राम के टैटू बनवा रहे हैं। भोपाल में Ram Mandir और श्री राम के टैटू बनवाने वालों की संख्या जनवरी के महीने में बढ़ गई है। टैटू आर्टिस्ट हैरी ने बताया कि जनवरी की शुरुआत से ही Ram Mandir और जय श्री राम के टैटू बनवाने युवा स्टूडियो पहुंच रहे हैं। तो युवाओं को अभी 50% का ऑफर भी दिया जा रहा है। युवाओं का कहना है कि 22 जनवरी का दिन हमारे लिए ऐतिहासिक है। सालों के इंतजार के बाद हम सभी इस दिन के साक्षी बनने जा रहे हैं, तभी इस दिन को हमेशा याद रखने के लिए ही भगवान राम के टैटू बनवा रहे हैं। तो भगवान राम के प्रति अपनी आस्था को प्रदर्शित कर रहे हैं। देखिए।
अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है और इसी के साथ ही पूरा देश राममय है। हर कोई भगवान राम के प्रति अपनी आस्था को प्रदर्शित कर रहा है और आप देखेंगे राजधानी भोपाल में जो युवा हैं वो लगातार भगवान श्री राम के और अयोध्या में जो Ram Mandir है उसके टैटू बनवा रहे हैं और इस तरीके के जो टैटू है उनका क्रेज़ लगातार युवाओं में देखा जा रहा है। और आप देखेंगे कि ये एक युवा है, आप देखेंगे कि ये अपने बैक पर इस तरीके से भगवान श्री राम और अयोध्या में जो Ram Mandir बन रहा है उसका जो टैटू है वो यहाँ पर गुदवा रहे हैं और भगवान के प्रति उनकी जो आस्था है वो ज़रूर दिखा रहे हैं। लेकिन ये सिर्फ एक ऐसे युवा नहीं है बल्कि बहुत बड़ी संख्या है ऐसे युवाओं की जो हाथ पर, बैक पर, कमर पर इस तरीके से जो टैटू हैं भगवान राम के, श्री राम के और अयोध्या मंदिर के, वो लगातार बनवा रहे हैं। हमारे साथ हैरी हैं जिन्होंने टैटू आर्टिस्ट हैं, उन्हीं से बात करेंगे। अभी Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है और इस तरह के जो टैटू है उनका क्रेज़ लगातार देखने को मिल रहा है। कितने लोग यहाँ पर पहुंचे हैं अब तक इस तरीके के टैटू बनवाने?
जैसा जैसे कि Ram Mandir के लिए बहुत ज़्यादा उत्साह है सब लोगों में, तो अभी युवाओं का ज़्यादा क्रेज़ बढ़ चुका है। तो हम हम लोगों की तरफ से एक टैटू का डिस्काउंट डाला था, तो हम लोग जय श्री राम के जितने भी टैटू बन रहे हैं काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी दे रहे हैं और काफ़ी युवाओं में जोश है, जिसमें राम जी का हमने उन्हें मंदिर की डिज़ाइन करी और जय श्री राम लिखा है और इसमें त्रिशूल भी दिया है और धनुष का भी डिज़ाइन बनाया है। तो
और अभी कितने यूथ हैं कम से कम जो रोज़ाना अभी आ रहे हैं और इस तरीके के जो टैटू है वो बनवा रहे हैं?
अभी जैसा है कि ये पूरा मंथ जो जनवरी का चला है 22 तक, तो पर डे हमारे 3 से 4 कस्टमर रोज डेली आ रहे हैं और ये युवा में बढ़ता जा रहा है क्रेज़। अभी
आप किस तरीके से ये टैटू बनवाने के बारे में आपने सोचा कि आप ये टैटू बनवाएंगे भगवान Ram Mandir का और भगवान श्री राम का जो टैटू है वो गुदवाएंगे?
मैं राम जी का बहुत बड़ा भक्त हूँ। ये 500 वर्ष बाद हमको ऐसा मौका मिल रहा है, तो इसलिए मेरी स्टार्टिंग से राम जी में बहुत वो है, भक्ति है, तो इस वजह से मैं अपनी बॉडी पे टैटू करवा रहा हूँ।
हमारे साथ एक और यूथ है जिन्होंने हाथ पर इस तरीके से जो टैटू है वो बनाया हुआ है और ये जय श्री राम इसमें लिखा हुआ है और बीच में आप देखेंगे कि ये जो श्री राम है धनुष लिए हुए हैं, इस तरीके का जो टैटू है उन्होंने बनवाया है। आपने ये टैटू बनवाया है और क्या मतलब क्या सोचकर आपने कि आपको नहीं भगवान श्री राम का ही अब टैटू बनवाना है?
मैम 500 सालों बाद हमारा मंदिर बन रहा है तो हम बहुत खुश हैं और यही जाहिर कर सकते हैं हम कि इस समय में कि हम हमारे भगवान को दिखाएं कि हमारे अंदर कितनी भक्ति है, तो हमने हमारी बॉडी पे बनवाया टैटू। तो अब यही है, अब ये पूरा लाइफ टाइम रहेगा और ये याद रहेगा कि हमारा मंदिर बना था तो हमने टैटू करवाया था। मैम।
अच्छा। 22 जनवरी एक ऐसा दिन था जब Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा हुई, रामलला स्थापित हुए और इस दिन को कोई भी यादगार बनाने से चूकना नहीं चाहता है। कैमरामैन अश्विनी सिंह के साथ रंजना दुबे, बंसल न्यूज, भोपाल।
तो स्कूली बच्चों में भी।